नमस्कार दोस्तों, Meri Bhojanshala में मैं इंदु भावसार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके साथ लोबिया फली की बहुत ही चटपटी सब्जी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो चलिए दोस्तों, इसे बनाना शुरू करते हैं। और अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए सब्जी बनाना शुरू करते हैं। इस सब्जी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम लोबिया फली ली है। लोबिया फली को चवला फली भी कहते हैं और ये फली इस तरह की होती है। तो इस फली को मैंने धो करके फली के आसपास वाले हिस्से को हटा करके वो फली को इस तरह से छोटे पीसेस में काट लिया है। दो आलू लिए हैं मीडियम साइज के, इसे छील करके इसे मैंने बड़े बड़े पीसेस में काट लिया है। और काटने के बाद में मैंने इसे पानी के अंदर डाल करके रखा हुआ है। आप चाहे तो आलू को छोटे पीसेस में भी काट सकते हैं। दो पके हुए लाल टमाटर लिए हैं, इसे मैंने रफली काट के रखा हुआ है। तो सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले हम गैस पर कढ़ाई रख देते हैं। इसके अंदर हम डाल देते हैं दो से तीन टेबल स्पून तेल। तेल को हम अच्छे से गर्म होने देते हैं। तेल जब हमारा गर्म हो जाए तब हम इसके अंदर डालेंगे बारीक कटी हुई लहसुन की कलियाँ। मैंने चार पाँच कलियाँ लहसुन की ले करके उसे छील करके बारीक बारीक काट लिया है। अब हम इसके अंदर डालेंगे आधा चम्मच जीरा, एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का लिया है, इसे मैंने छोटे टुकड़ों में काट लिया है। आप चाहे तो अदरक को कद्दूकस करके ले सकते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे एक हरी मिर्ची बारीक कटी हुई। सारी चीज़ों को कुछ देर चला लेते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे दो सूखी खड़ी लाल मिर्ची, दो तेजपान के पत्ते लिए हैं, इसे भी डाल देते हैं। इसे भी कुछ देर इस तरह से चलाएंगे। और अब हम इसमें डालेंगे मसाले। तो मैं यहाँ पर आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ, डेढ़ चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर, आधा चम्मच से भी कम हल्दी पाउडर डालेंगे। और अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे कटा हुआ टमाटर। टमाटर को भी मिक्स कर देते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे कटे हुए आलू। आलू को मैंने यहाँ पर बड़े पीसेस में काटा है, आप चाहे तो आलू को छोटे पीस में काट करके ले सकते हैं। इसे भी अच्छे से मिक्स कर देते हैं।
और अब हम इसमें डाल देते हैं नमक। मैं यहाँ पर डेढ़ चम्मच नमक डाल रही हूँ, आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। नमक को सब्जी के अंदर अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और अब हम सब्जी को ढक देते हैं और ढक करके हम इसे तीन चार मिनट तक पकने देते हैं ताकि जो हमने आलू के बड़े पीसेस काटे हैं वो हल्के से सॉफ्ट हो जाए। तो ये देखिए तीन चार मिनट में आलू हमारा हल्का सा सॉफ्ट नज़र आने लगा है। अगर आपकी सब्जी में आलू को पकने में समय लगता है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब हम इसमें डाल देंगे कटा हुआ फली। फली को डाल करके इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और अब हम सब्जी को ढक देते हैं और दो तीन मिनट तक पकने देते हैं। दो तीन मिनट हो जाने के बाद में अब हम सब्जी को एक बार बीच में चला देंगे। और फिर से सब्जी को हम ढक देंगे और ढक करके इसे दो तीन मिनट तक और पकाएंगे। तो अब ये देखिए ये सब्जी हमारी बन करके तैयार है। हम सब्जी को चेक कर लेते हैं कि आलू और फली हमारे पके हैं या नहीं। तो ये देखिए फली हमारी अच्छे से पक गई है और ये आलू भी अच्छी तरह से पक गया है। तो अब हम सब्जी में डाल देते हैं आधा चम्मच गरम मसाला और थोड़े से हरे धनिया के पत्ते डाल करके इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और अब हम गैस को बंद कर देंगे। ये सब्जी हमारी बन करके तैयार है। इस सब्जी को हम गर्मा-गर्म एक बाउल में निकाल लेते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनी है। आप इस सब्जी को पूरी पराठे या चपाती के साथ गर्मा-गर्म सर्व करें। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ आप सभी को मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। और अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि मेरी आने वाली हर रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद मेरा पूरा वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।